नानंद रूपायो वि इस्षोषवध्या दिये तबे काकरखेवन शायो स्री प्रीषणाय गयां मौाव जिन गवान का सत्य स्वरूप है जिन गवान का चित्य स्वरूप है जिर पगवान का आंद्ध शरूप है और जो पगवान सच्रानद रूपी और विशोत अप्त्यादी ये तवे इसे विश्व को उढ़ने कर ले वाले हैं, पर इसका पालम कर ले वाले हैं पर इसका संधार कर ले वाले भी हैं ऐसे विशोत अत्यादी वे वे उतकती पालनों संगार के यह तुमाने जो कारण है और तापक तरह बिनावसायों तीन प्रकार की जो ताप है आध्यात्मिक आधी दैबिक आजीव होते इन तीनों तापका जो नवाना करने बाले हैं वह वहूने है श्रीकृस्तन है यल्मा मुश्य चांता है फिर आखकाना क्यों नुमा यह मुझ नुमा फिरकी अजैरए होनी स्रीकृस्तन में मुश्य बशन का सिवरूपिन來到 नुमा नुमा उन। यह नोगी अपूल साथ मुड़े और बीक्मी सथ्यावर्टम सब्सक्रान नियू गुद्सक्तियम सथ्या से यह निविधन तो सव्य सथ्या सथ्यां सच्रां सपड़ेत्रम सथया दुक्ष्णकुणेगरुस्थ मत्रिवी सत्य भगवान का नमन किया गया है, जिहान किया गया है, यह भगवान जो है सत्य स्वरूप में और सत्य में सब कुछ समाहित हो जाता है, सर्वी सत्यम तुष्छिकम तो ऑगवान का सत्य शणूप हैं जो त्रकाला वादित सत्य है, जो उत पहुष्यबर्द्वान सभी में सत्य है, सत्य में कभी बढ़ चिल ने शणूप है, इच्चा बंहां से दिलay ऐसे aat इंक एद जो कश्या सेयो कि उत्रों कराश। में एक लिए क्रिक मिया चाथ क्रास। जैना जो जो और लो ऍे व שלा में प्रकाश करते हैं। भू परिजगा के प्रकास। और प्रकासित प्राम हुआ। भागवान स्री इतना जू. जुमाया के स्वामी हैं और सभी गुणाओं की आस्रे है तो जगते प्रिकास्यों प्रिकास के राम। जगते प्रिकास प्रिकास के राम। माया जीशे ग्यान गुन गाम। माया डी से ज्याने बुर्डेगा तो जो सादे शे zajशा को प्रिकाश्षित कर देवादी स्व्यंकिसी की तो दर प्रिकाश्षित नहीँ है जो स्व्याद प्रिकाश्षित है और माया के स्वामिय है ज्यान और वुणों के जो धामे अस्ट है jail i dすご जो रहु है और उनका स्वरूप है प्रकास स्वरूप है प्रकास रूप से जो विद्यवान रहते है सारी जगत में और जिन भगवान का आनंद स्वरूप है सत्य चेतर और आनंद स्वरूप आनंद रूप हैं जो रहु है यह आनंद क्या है यह आनंद भगवान का आपना स् और इसी आनंद की तलास में सारी दुनिया है. जैसे खाने पीरी का आनंद है आपने की जानते हैं, और पसु को की नी जानते हैं. अरगा अरगा डालो गए, तो जितने स्वाद से पसु, हरे चारे को आनंद से खाएगा, सुन्धी चारे को नहीं खाएगा. सानी बना करके जब भुस्ट दालोगी जितना उसको बड़े स्वाद और आननी से खाएगा उतना सूपा उसनी खाएगा खानी में, पीने में, चले में, पिर्डे में, आर, लिज़ा, भै में, तुनंचो, सामान में, मेतत, पशुवर, नराडा में एक धर्म मानम में विसेश है, अन्य था, घर्म से हीन अगर कोई मनुस्य है, तो वो भी पसुत ले, धर्मे नहीना पशुवर, भगवान का आनन्द स्वदू, आनन्द भगवान में हैं, पर अधिये सारी दुनिया आनन्द करास्ती है, संसार में, आनन्द तो है संसार में, प्याट से में हो जैव, श्री राड़िए, संसार में है, पर अतुं संसार का अजो आनन्द है चो, और वो समा तोने बारा, घंव होने बारा, जैसे पक्ली प्राक्ति और पत्ति कुल्डा निकल जाए, पत्ति ज्खराध निकल जाए, या पत्त बीच में अंगर जाए तो वे आनद रिखोट़ाई लेए जाए, जान रेड़ा निकल जाए या वी ँच में आपको छोड़ कर चला या तो पर वो आनद आक पषुए द्धन प्राप्टी का आनद है, जिक जिन धन नश्ट हो गया तो फर स्थिती हो जाती है, धन अप्रणती अर्मी नश्टा आम तो घरवे, क्या हुआ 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 हमारी संपत्ती चाहिए, चुकी तुम अले नहीं, पर धनवई बुद्धी हो जाने के कारण आप अपने आप सत्सार का जो आनद है, वो खंडित होनेवाला, समाथ होने वाला, विनासी आनद है, जिसका कभी विनास से नहीं होगा, ज़ि सच्छा आनंद आपको प्राप्त करना है, तो वो आनंद उस पर्मात्मात्मा है, तो जो पर्मात्मा आए, त्याक से हो जैस्ट्री रादेगा, जिनको तोड़ा सहल अश्यारा हुँ, जोड से को दिया करो, बगल बाले भी एक दूप जाएं, इतने जोड से क्यों बू जो जाना जो जी दूप जागा, जो सब दूप जिरागा, इक रादा, यह आनंद जो हम दुनिया में करास रहें, यह हमारे बीदा रिख़वा है, तो यह क्रस्तूरी रखभीता है, जैसे उसके अपने अंग में गस्तूरी रहती है, और उसकी खुदू से वो सोचता है, ज जी नहीं समझभाता कि उसकी मेरी बीदा है, तो इस तरह से आनंद हमारे अपने अंगर है, और आनंद स्टूरू करना साम हमारे अंता करण में हमारे घ्रदे में ग्राजिमान हैं, लेकिन हम उसा आनंद को भीतर नी तराक से बाहर को खुश दे रहें, जैसे कुश्व में जो सोगंद है या गन्य में मिठास है, तो जैसे वो खुस्कूस के और कंड एर ब्याँता है, गन्य के रेशे में जैसे वो मिठास ब्याँता है, और इसी तरह से वह भगवान हमारे तन मन और जीवन में समाई हुए है काश हम अपने आत्मे चंतर के लिए कुछ समय निकाल पादे यह सांसार के बिलास से हटकर काश हम अपने भीतर उस पर्मात्मा को खलासे अभी दाशी ने बड़ा सुन्दरी भाव लेखा है कि आनन्द स्रोथ वहरा पर तुई उदासे अच्छ रहते हैं जन्मे रहे की भी मच्छी को प्यास हुए हमारे भीतर ही आन्द का स्रोथ प्रवाहित हो रहा है उसका अस्वादर ना करके बाहर आन्द रास्ता ही हुए और जब आन्द म्हंदत हो जाता है तो उदास हो जाता है इसलिए वो कहते हैं अच्छ री की बात है या पानी पे चुनी प्यासी मुई सुमसुम्याव रहा है पानी पे चुमी प्यासी याने जल के बीच वें और मच्छी प्यासी ये सुमशुकर मुझे बढ़ी हुस्ट यानि भीतर आनंद समद्र लहरा रहा है और हम उसकी तरह बाहर कर रहे हैं और जब वाहर आनंद समात हो जाता है घंजे तो हो जाता है तो दरम रोने पीजने और चीखने देखा इसी लिए आनंद तलासरे के लिए बाहर जाने की वावश्यक्ता नहीं है अपनी देखने आनंद कम्यों रहाइबाने को ठरासो उनको प्राइब कर देखा एक घंजे के मार्चन से हम राप इस बाहवत दूदो जाएंगे आनंद स्रोग बेरा पर तू उदासे आनंद स्रोग बेरा पर तू उदासे अचरज है जल मेरे के भी मच्री को प्यासे अचरज है जल मेरे के भी मच्री को प्यासे आनंद स्रोग बेरा पर तू उदासे अचरज है जल मेरे के भी मच्री को प्यासे आनंद स्रोग बेरा पर तू उदासे आनंद सोथ तेरा कर तू उदासे आनंद अत्रजे जल मेरे किमत नी को प्यासे अत्रजे जल मेरे किमत नी को प्यासे है गंद में जो मिटास पूल में सुबासे गंद में जो मिटास पूल में सुबासे सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें जड़ा देख दो सई तु जान कर तु खोल जड़ा देख सो सई जान कर तु खोल जड़ा देख सो सई जड़ा देख सब्सक्राइब करें जड़ा देख सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें जड़ा देख सब्सक्राइब करें